हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल zane creation पर। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कंप्लीट फोटो एडिटिंग का पार्ट 3। मैंने पहले आपको पार्ट 1 और पार्ट 2 बता चुका हूं और पार्ट 1 में जो एक्शन बताया था उनमें से कुछ एक्शन मैंने बता नहीं पाया था और वो एक्शन को हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। जैसे कि मेरा सभी एक्शन मैं आपको दे चुका हूं और आप शायद डाउनलोड किए होंगे। और एक्शन चलाने का तरीका मैंने बताया था दो पार्ट में। देखिए, मैंने जो बताया था skin retouch, magic skin retouch, skin retouch CRF, jewellery highlight, advance color grading, colour to black and white, all colour correction, white balance, skin tone, colourful contrast, remove shadows, remove highlights, dodging and burning, colour to black and white, दो एक्शन दिया था मैंने। Then मैंने बताया था पासपोर्ट साइज फोटो कैसे बनाते हैं। ओके, और पार्ट 2 में ये bridal makeup के सारे एक्शन मैंने बताया था। लेकिन ये आप देख सकते हैं, ये जो 6 एक्शन मैंने बता नहीं पाया था, जैसे कि black moody effect, art realistic lipstick, metallic gold colour effect, cinematic colour grading, moody dark blue colour grading और चेंज ड्रेस कलर। 6 एक्शन को अभी इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले मैं आपसे एक बात बोलना चाहता हूं कि जो लोग मेरा प्रीवियस 2 वीडियो नहीं देखे हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2, प्लीज़ एक बार देख लें। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि जो लोग पहली बार मेरे चैनल देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड करूंगा पहले आप देख सकें। और photoshop बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं, प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए। तो आइए फिर नज़र डालते हैं वीडियो के ऊपर। मैं पहले इसको क्लोज कर देता हूँ। पहले क्या था, ब्लैक मूडी इफेक्ट। तो ब्लैक मूडी इफेक्ट के लिए हम एक इमेज ओपन करेंगे। देखिए, ये जो एक्शन मैं बताने जा रहा हूँ मैं आपको दे चुका हूँ, ठीक है। ये जो ऑल एक्शन के नाम से उसके अंदर ये एक्शन होगा, आप देख सकते हैं। देखिए, ब्लैक मूडी इफेक्ट के लिए मैं ये एक्शन को रन करूंगा। ये प्ले के बटन के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ पे थोड़ा नजर डालिए, जैसे मैंने प्ले किया है, ये लेयर पैनल के ऊपर एक ह्यू एंड सैचुरेशन के नाम से एक एडजस्टमेंट लेयर अप्लाई हो गया है, ठीक है। लेकिन अप्लाई होने के बाद ये इमेज के ऊपर कुछ डिफरेंस नजर नहीं आ रहा है, तो जरा ध्यान दीजिएगा इधर ये ह्यू एंड सैचुरेशन का प्रॉपर्टीज पैनल में, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये प्रीसेट के जगह में डिफॉल्ट लिखा रहता है। आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। देखिए, बहुत सारे प्रीसेट मैंने बना के रखा हूँ। देखिए यहाँ पे इस लाइन और इस लाइन के बीच में जो भी दिख रहा है ये बाय डिफॉल्ट photoshop में इनबिल्ट है, ठीक है। और ये लाइन और इसी लाइन के बीच में जो भी दिख रहा है ये हमने बनाया है। ओके, तो मैं ब्लैक मूडी इफेक्ट के लिए एक प्रीसेट बनाया था ब्लैक टोन के नाम से। देखिए यहाँ पे जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, देखिए सिंगल क्लिक पे ये ब्लैक टोन में कन्वर्ट हो गया है। इधर थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, देखिए ये ड्रेस के ऊपर भी जो ग्रीन कलर का था ये भी गायब हो गया है। इसको रिकवर करने के लिए ये जो ह्यू एंड सैचुरेशन का थंबनेल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे व्हाइट मास्क रखेंगे, then brush tool select करेंगे और ये फोरग्राउंड में ब्लैक कलर रखेंगे। Then brush को छोटा बड़ा करेंगे जहाँ पे जरूरत होगा। देखिए जिस एरिया में ये ब्लैक कलर आ गया है उसके ऊपर हमको ये ब्रश चलाना है, ठीक है। देखिए वापस ये रिकवर हो गया है। ये ड्रेस के ऊपर हमको चलाना है, देखिए, और बाकी जगह पे नहीं चलाना है क्योंकि ये ड्रेस का कलर ब्लैक हो गया था। सिंगल क्लिक पे कैसे ब्लैक टोन आ गया है। तो एक और इमेज के ऊपर हम अप्लाई करके देखेंगे। देखिए इस इमेज के ऊपर अप्लाई करके देखेंगे। देखिए एक्शन प्ले कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो डिफॉल्ट के ऊपर क्लिक करके ब्लैक टोन के ऊपर क्लिक कर देंगे। देखिए सिंगल क्लिक पे ये कलर टोन आ गया है। देखिए ब्लैक टोन के लिए आपको काफ़ी टाइम लग जाता है और यहाँ पे देखिए कितना आसानी से ये सिंगल क्लिक के द्वारा ब्लैक टोन हम अप्लाई कर सकते हैं। ओके, देखिए ब्लैक टोन के नीचे और कुछ प्रीसेट मैं दे रखा हूँ आपको। ये blue tone, cyan tone, green tone और मैजेंटा टोन। मैं एक इमेज लेके आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं प्ले करता हूँ एक्शन। ये ब्लैक टोन के ऊपर पहले क्लिक करेंगे, देखिए ब्लैक टोन आ गया है। लेकिन ये जो 5 प्रीसेट दिख रहा है इसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाया है, लेकिन मैं आपको इसके साथ फ्री में दे रहा हूँ और इसका यूज करने का तरीका मैं भी बता रहा हूँ। देखिए ब्लैक टोन तो हो गया है, अभी ब्लू टोन करेंगे। देखिए इसके ऊपर ब्लू टोन अप्लाई करेंगे। देखिए ब्लू टोन के बाद सायन टोन, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। देखिए ग्रीन टोन और मैजेंटा टोन, ये सब आप प्री वेडिंग के लिए यूज कर सकते हैं। देखिए इसके ऊपर मैं देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, देखिए मैजेंटा टोन। और ये प्रीसेट अप्लाई करने के बाद आपको अगर ज़्यादा लग रहा है या कम लग रहा है, आप इधर ओपासिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए आपके कंट्रोल में है ये एक्शन, आप जैसे चाहे कर सकते हैं। ये ब्लेंडिंग मोड आप यूज कर सकते हैं, कलर या फिर सॉफ्ट लाइट, ओवरले, आप कुछ भी कर सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे आप ट्राई करके देखना है। Then add realistic lipstick, ये जो लिपस्टिक के लिए मैं makeup के पार्ट में मैंने बताया था, आप मेरा पार्ट 2 आप वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पे लिपस्टिक कैसे चेंज करते हैं। Then जाएंगे मेटेलिक गोल्ड कलर इफेक्ट। तो इसके लिए हम दो इमेज लेके मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ये जो इफेक्ट आपको एल्बम डिजाइनिंग के टाइम पे ये ज़रूरत पड़ती है। देखिए जैसे मैंने प्ले किया है, सिंगल क्लिक पे ये गोल्डन कलर का इफेक्ट आ गया है फोटो में। इसके ऊपर क्लिक करके देखते हैं, देखिए। और इसका जो तरीका है मैंने कैसे किया है, इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो मैं बना चुका हूं, आप जाके मेरा वीडियो देख सकते हैं। जितने भी एक्शन मैंने बताया है सभी के ऊपर मैंने वीडियो बना चुका हूं, आप मेरा चैनल जाके देख सकते हैं। Then cinematic colour grading, colour grading के लिए हम एक इमेज ओपन करेंगे।
देखिए मैंने प्ले कर रहा हूँ, देखिए सिंगल क्लिक पे कैसे कलर ग्रेडिंग हो गया है। आप यहाँ पे देखिए ये ह्यू का जो स्लाइडर आप जैसे आगे पीछे करेंगे ये कलर चेंज होता रहेगा। ठीक है, आपको जो कलर अच्छा लगे आप रख सकते हैं। देखिए, और इसका सैचुरेशन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और लाइटनेस भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए इसके लिए मैंने ब्लेंडिंग मोड और फील ओपेसिटी सब करके रखा हूँ। आप सिर्फ एक्शन चलाना है और ये जो ह्यू का स्लाइडर आगे पीछे करके देखना है कहाँ पे कौन से कलर आपको ठीक लग रहा है, और सैचुरेशन कम ज़्यादा करके देखना है। और ये करने के बाद ये ओपेसिटी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। Then जाएंगे moody dark blue colour grading. तो इसके लिए एक इमेज ओपन करेंगे। देखिए ये कलर ग्रेडिंग के लिए अगर आपको बैकग्राउंड में ग्रीन कलर है तो ये कलर बहुत अच्छा लगेगा। देखिए मैं प्ले कर रहा हूँ, देखिए जैसे मैंने प्ले किया है सिंगल क्लिक पे देखिए कैसे ये ब्लू टोन आ गया है इमेज में। लेकिन इसको करने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ता है, सिंगल क्लिक के द्वारा ये आप कर सकते हैं। Then देखिए ये इफेक्ट अप्लाई करने के बाद आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये एक्शन बैकग्राउंड के साथ मर्ज हो रहा है। और डिटेल्स जानने के लिए मेरा वीडियो आप देख सकते हैं। Then change dress colour, ठीक है, तो ड्रेस कलर को हम कैसे चेंज करेंगे। अगर आप प्री वेडिंग शूट कर रहे हैं या फिर bridal की फोटो एडिट कर रहे हैं, अगर आपको ब्राइड की ड्रेस के कलर या फिर ग्रूम की ड्रेस के कलर चेंज करना है तब कैसे करेंगे? बहुत आसान तरीका है, सिंपल ट्रिक के द्वारा आप कर सकते हैं। देखिए मैंने एक्शन प्ले कर रहा हूँ, अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा इधर। देखिए यहाँ पे आपको एक रिप्लेस कलर का विंडो ओपन हो गया है। तो आपको क्या करना है, ये जो फर्स्ट आई ड्रॉपर टूल दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। ये ड्रेस के किसी भी एरिया पे आपको क्लिक करना है। देखिए क्लिक कर दिया मैंने। Then ये जो प्लस वाला आई ड्रॉपर टूल दिख रहा है इसको सिलेक्ट करना है। Then ये ड्रेस के ऊपर एक बार क्लिक करके आपको ड्रैग करना है। सभी एरिया को ऊपर आपको ड्रैग करना है। जिस कलर को आपको रिप्लेस करना है आपको ड्रैग करना है उसी कलर के ऊपर। ये सभी एरिया के ऊपर ड्रैग करना है, ठीक है। मतलब शैडो, हाईलाइट और मिडटोन के एरिया में आपको ड्रैग करना है। देखिए यहाँ पे भी ड्रैग कर रहा हूँ। ये फजीनेस को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर ज़्यादा करेंगे तो इसका रेंज थोड़ा बढ़ते जाएगा, ठीक है। देखिए ये जैसे सिलेक्ट हो गया है, यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, ये ह्यू का स्लाइडर आपको चेंज करना है। देखिए जैसे मैंने ह्यू का स्लाइडर आगे पीछे ले रहा हूँ, देखिए ये कलर चेंज होता रहता है। देखिए अगर आपको ये कलर अच्छा लग रहा है, यहाँ पे देखिए सैचुरेशन कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है, और लाइटनेस भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए ये करने के बाद क्या हुआ, ये स्किन के ऊपर भी कुछ कलर चेंज हो गया है। आपको डरने की जरूरत नहीं है, मैं इसका सोल्यूशन भी बता रहा हूँ, ठीक है। आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, ये टूल बार के ऊपर देखिए यहाँ पे दिख रहा है हिस्ट्री ब्रश टूल, ठीक है। शॉर्टकट Y आप दबा सकते हैं। ये हिस्ट्री ब्रश टूल को सिलेक्ट करना है और जिस एरिया पे आपको नहीं चाहिए वहाँ पे आपको ब्रश चलाना है। देखिए कितना सिंपल ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आप आराम से चलाइएगा।
कितना कम समय में ये ड्रेस का कलर हम चेंज कर सकते हैं। ये अभी तक आपका सारे एक्शन मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, आप मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं और प्रैक्टिस कीजिएगा। और ये जो मेरा वीडियो कैसा लगा है मेरे को कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा है एक बार लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। और इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.